बात करते हैं नोएडा में नमाज विवाद की, जो कि बढ़ता ही जा रहा है। कुछ दिन पहले नोएडा सेक्टर अट्ठावन के एसएचओ ने बड़ी बड़ी कंपनियों को चिट्ठी लिखकर कहा था कि अगर उनके मुस्लिम कर्मचारी पार्क में नमाज पढ़ते हैं तो कंपनियों को इसके लिए दोषी माना जाएगा। नोएडा पुलिस ने दलील ये दी थी कि चुनावी माहौल में सार्वजनिक जगहों पर नमाज पढ़ने से सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ सकता है। नोएडा पुलिस के इस फरमान के बाद आज पहला शुक्रवार है, यानी जुमे का दिन। कुछ देर में नमाजी नमाज अता करेंगे। जिस पार्क में नमाज को लेकर विवाद है, उस पार्क के चारों तरफ बड़ी संख्या में पुलिस तैनात कर दी गई है। यह तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि अगर कोई भी यहां नमाज पढ़ने आता है तो उसे रोका जाएगा।
नोएडा के पार्क में नमाज पर मनाही के बाद काफ़ी तादाद में पुलिस को तैनात किया गया है। इस वक्त मैं नोएडा सेक्टर अट्ठावन के उसी पार्क में मौजूद हूं जहां कुछ दिनों पहले नमाज अदा की जाती थी, लेकिन अब उस पर रोक लगा दी गई है। एहतियातन के तौर पर पुलिस को तैनात किया गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर चारों तरफ पुलिस के जवान तैनात हैं जो कि निगरानी कर रहे हैं। कोई भी शख्स अगर यहाँ पे नमाज़ पढ़ने के लिए आता है तो उसे मना किया जाएगा, उसे बताया जाएगा कि आदेश है कि यहाँ पे नमाज़ जो है वो अब नहीं पढ़ी जाएगी। स्थानीय लोगों ने एक शिकायत की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि यहाँ पे काफ़ी लोग जो हैं आते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। ये संख्या पहले कम थी लेकिन धीरे धीरे काफ़ी बढ़ती चली गई। लाउड स्पीकर का इस्तेमाल जो है यहाँ पे किया जाता था, जिसके बाद प्रशासन ने कड़ा कदम उठाया और नमाज पर मनाही कर दी। उनका साफ कहना था कि अब इस पार्क में कोई भी नमाज नहीं पढ़ी जाएगी और साथ ही ये भी बताया गया कि किसी भी सार्वजनिक जगह पर किसी भी धार्मिक आयोजन का इजाज़त नहीं है। कोई भी शख्स बिना परमिशन के किसी भी सार्वजनिक जगह पर धार्मिक आयोजन नहीं किया कर सकता। तो साफ है कि फिलहाल काफ़ी तादाद में पुलिस बल को तैनात किया गया है जो कि चप्पे चप्पे पर निगरानी करे हुए हैं। कैमरा अरविंद के साथ विवेक शर्मा, ABP News, नोएडा।
तो नोएडा में सेक्टर अट्ठावन के पार्क पर पुलिस का पहरा है।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।